गाडियों के इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर में दिये गए टेल टेल से गाडियों को चलाने में और इनके रख रखाओं में आसानी होती है। इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर में चार प्रमुख लैंप्स स्टित है। यह लैंप्स हैं, हिस्ट लैंप जो एक्जॉस्ट के तापमान बढ़ने का संकेत देता है, बीपीफ लैंप जो पार्टुकलेट फिल्टर के चोक होने का संकेत देता है, DEF Lamp जो DEF की खराब क्वालिटी या DEF की मात्रा बहुत कम होने का संकेद देता है DWS या SCR Lamp जो ड्राइवर को वार्निंग देता है गाड़ी चलाते समय इन Lamps पे ध्यान रखे अब इन Lamps के On होने पर क्या संकेद मिलते हैं और क्या करना चाहिए ये देखते हैं Exhaust सिस्टम में सूट या Particulate Matter जमा होने पर Instrument Cluster पे लगा DPF Lamp जल उठता है ऐसे समय पर गाड़ी को किसी खाली और सुरक्षित जगे पे खड़ा कर टैशबोर्ड पे स्थित Regeneration Switch को दबाना होता है जिससे DPF में जमा Particulate Matter जल जाते हैं इस प्रक्रिया के खतम होते ही DPF Lamp बंद हो जाता है और गाड़ी को फिर से चलाया जा सकता है ध्यान रहे कि DPF Lamp जलने के बाद अगर ज्यादा समय तब बिना Regeneration यानि Particulate Matter को बिना जलाये गाड़ी को चलाया गया तो गाड़ी की ख्षमता कम हो जाती है कुछ समय बाद गाड़ी Lamp Home Mode में चली जाती है तब गाड़ी को Service Center में जाके Service कराना पड़ता है गाड़ी चलाते हुए जब Exhaust System के Particulate Filter में जमा Particulate Matter और सूट को जलाये जाता है तब Exhaust System का तापमान बढ़ जाता है Instrument Cluster Pasted, Hatch Clamp तब On हो जाता है ये आम बात है और इससे Exhaust System के तापमान बढ़ने का संकेत मिलता है अगर गाड़ी किसी ऐसे जगे से गुजर रही है जहाँ पर ज्यादा तापमान उचित नहीं है तब Dashboard Pasted Regeneration Innovate Switch को दबाए इस स्विच को दबाने से Particulate Matter और सूट के जलने की प्रक्रिया को रोका जाता है ध्यान रहे कि ये एक Safety वीचर है और Inhibit Switch को सिर्व ऐसे मौकों पर ही इस्तमाल करें गाड़ी के ऐसे जगे से निकलने के बाद Inhibit Switch को आफ करना ज़रूरी है ताकि Particulate Matter को निरंतर जलाया जा सके BS6 गाड़ियों में Tata Motors Genuine Def का ही इस्तमाल करें और Def Tank में हमेशा Def की सही मात्रा मेंटेन करें ऐसा ना होने से इंजिन कम शमता पे काम करता है Def कम होने पर या Def की Quality खराब होने पर Instrument Cluster पे मौजूद Def Lamp या M.I.L. Lamp इसका संकेत देता है इसमें से किसी भी Lamp के जलने पर जल से जल ताटा मुटर Genuine Def टैंक में भर दे Driver Warning System याने DWS Lamp के जलने पर गाड़ी को तुरंद सर्विस सेंक्टर में ले जाए गाड़ी चलाते हुए कुछ जरूरी चीजों का ध्यान रखें गाड़ी हमेशा Heavy Mode में ही शुरू करें और जरूरत के अनुसार Medium Mode या Light Mode में चलाएं खाली गाड़ी को Light Mode में ही चलाएं ज्यादा से ज्यादा Fuel Economy Switch के Modes का इस्तमाल करें और अगर अधिक बल की जरूरत हो तो ही Gear Change करें चड़ाई पर चड़ते हुए या धलान से नीचे जाते समय सही Gear और Mode में गाड़ी चलाएं चड़ाई चड़ने से पहले Hill Start Assist को Activate करें ध्याद रहे कि HSA के सही चलने के लिए ABS सिस्टम का सही होना जरूरी है इसलिए चड़ाई चड़ने से पहले ABS को Activate कर लें धलान से नीचे जाते हुए Engine Break का इस्तमाल करें और धलान के पहले Engine Break को Activate करें इस्तमाल के बाद Engine Break को Off कर दें Traffic में उचे दूरी बना के Drive करें ताकि अचानक Breaking या Acceleration ना करना पड़ें हमेशा Gear में ही चलाए Clutch Riding बिलकुल ना करें गाड़ी को Coasting याने Gear में Accelerator को छोड़के चलाने की कोशिश करें टायर में सही Air Pressure तथा Def Tank में Def की सही मात्रा एवं Quality मेंटेन करें Tata Motors Genuine Def का ही इस्तमाल करें Cabin पे लगे Blind Spot Mirror और Rare View Mirror का ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल करें टिपर को हमेशा समतल या सपाट जगे पे खड़ा कर टिपिंग करें तो दोस्तों इस ट्रेनिंग में हमने BA6 की गाडियों में तथा केबिन में दिये गए नए features के इस्तमाल के बारे में समझा और ये जाना कि इनके सही इस्तमाल से गाड़ी चलाना अब कैसे ज्यादा आसान आराम देया और सुरक्षित है हमने देखा कि इनके इस्तमाल से डीजल की बचत होती है तथा गाड़ी के खर्च भी कम होते है हमने instrument cluster पेस्तित BA6 के महत्वपूरुन लैंप्स के बारे में समझा और इनके on होने का कारण और समाधान के बारे में जाना Tata Motors Team की तरफ से आपका शुक्रिया